हम्म, कितने आदमी थे? सरदार, दो आदमी थे। ये डायलॉग पता नहीं ऐसा कोई शायद ही इंडिया में होगा, लेकिन ये डायलॉग देने वाला मशहूर किरदार gabbar kayse mila hume, आइए जान लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, फिल्मी फंडे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं SBzzz. सेवेंटीज़ के super duper hit film Sholay आज भी लोकप्रिय है और फिल्म के सारे किरदार फिल्मों से ज़्यादा लोकप्रिय है। वो चाहे जय वीरू हो या बसंती या ठाकुर साहब या सुरमा भोपाली या फिर कालिया, यहाँ तक कि बसंती की घोड़ी धन्नो भी पॉपुलर है। लेकिन gabbar singh का किरदार जितना लोकप्रिय हुआ और आज भी लोकप्रिय है, उतना प्यार किसी भी किरदार को नहीं मिला। अगर मैं ये कहूँ कि फिल्मों के इतिहास में दुनिया में किसी भी विलेन का किरदार इतना ज़्यादा लोकप्रिय नहीं हुआ है तो भी शायद गलत नहीं होगा। और इस लोकप्रियता की ज़्यादातर क्रेडिट जाता है उस किरदार को निभाने वाला अभिनेता अमजद खान को। अगर उनकी जगह कोई और उस किरदार को निभाता तो शायद ये बात नहीं बन पाती, क्योंकि जिस अंदाज से उन्होंने वो किरदार निभाया था वो अनोखा था और आज भी देखे तो अनोखा ही लगता है। लेकिन आपको पता है ये कैरेक्टर तो कोई और करने वाला था, कैसे मिला अमजद खान को ये काम, आइए जान लेते हैं। और साथ में ये भी जान लेते हैं कि gabbar जैसे किरदार सलीम जावेद के दिमाग में आया कैसे। बात यह है कि सलीम खान साहब के पिताजी पुलिस में नौकरी करते थे और उस वक्त ग्वालियर में gabbar नाम की एक डाकू हुआ करता था जो बहुत सारे कुत्ते पालता था और पुलिस वालों को पकड़ के उनके नाक काट दिया करता था। उनकी कहानी सलीम साहब पिताजी की मुंह से सुने थे। उसके बाद इंडिया टुडे में gabbar के बारे में उन्होंने पढ़ा और रबर की नाक लगी हुई पुलिस वालों की तस्वीर भी देखी। वहाँ से gabbar का आइडिया आया उनको। फिर जब शोले की कहानी उन्होंने लिखा तो वो किरदार उन्होंने वहाँ पे डाल दिया। ऑब्वियसली वहाँ पे फिल्मों के हिसाब से किरदार को उन्होंने डेवलप किया, लेकिन आइडिया वहाँ से आया था। पहले gabbar singh के किरदार के लिए तो बहुत बड़े-बड़े एक्टर ना कर चुके थे, क्योंकि उनका कहना था कि धर्मेंद्र, संजीव कुमार, अमिताभ जहाँ पे है वहाँ पे gabbar का किरदार बहुत ही छोटा होगा, तो उनको कुछ करने का मौका नहीं मिलेगा। और वो सच भी था। शोले जैसे लंबा समय की मूवी में gabbar का सिर्फ नौ सीन था और उसी में अमजद खान कमाल कर गए। हाँ, तो जो मैं कह रहा था, बहुत सारे एक्टर रिफ्यूज करने के बाद डैनी साहब को gabbar के लिए आखिर में साइन किया गया। लेकिन जब शूट के लिए जाना था तब डैनी साहब डेट दे नहीं पाए, क्योंकि जिस वक्त शोले का शूटिंग होना था उस वक्त डैनी जी को अफगानिस्तान जाना था फिरोज खान की फिल्म धर्मात्मा की शूटिंग के लिए, क्योंकि वो पहले ही कमिटमेंट कर चुके थे, तो gabbar के लिए दूसरे किसी की खोज शुरू हो गई।
तो पहले प्रेमनाथ का नाम आया, फिर डायरेक्टोरियल टीम सोचने लगे कि प्रेमनाथ जैसे टेम्परमेंटल आदमी को कंट्रोल कौन करेगा, और वक्त भी ज़्यादा नहीं था तो दूसरे किसी की खोज शुरू हो गई। बहुत पहले जावेद अख्तर साहब जो सलीम साहब के साथ मिलकर इस फिल्म की कहानी और स्क्रिप्ट लिखे थे, वो एक बार अमजद खान को स्टेज पे देखे थे और वो बात सलीम साहब को बताए थे। लेकिन जावेद साहब को वो बात याद नहीं थी। तो सलीम साहब ने कहा कि आपको याद है आप जयंत के बेटे अमजद के बारे में एक बार कह रहे थे। अमजद खान के पिता जयंत खान भी एक्टर हुआ करते थे। तो जावेद साहब ने कहा कि बुलाओ उसे। तो अमजद खान को फ़ोन किया गया और वो आए। ऑफिस के आंगन में उनका स्क्रीन टेस्ट हुआ और वो सिलेक्टेड हो गए। डायरेक्टर रमेश सिप्पी ने पूछा कि लड़का तो ठीक है लेकिन कितना पैसा लेगा। तो उनको पता चला कि अमजद को पैसे की सख्त ज़रूरत है, उनकी बीवी का कुछ इशू भी चल रहा था। तो रमेश सिप्पी ने कहा कि अमजद को पंद्रह हज़ार रुपया मिलेगा और अमजद मान गए। इससे पहले अमजद सिर्फ तीन ही फिल्म किए थे, नाजनीन जहाँ पे उन्होंने एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट काम किए थे, उसके बाद 1957 में अब दिन दूर नहीं और 1973 में हिंदुस्तान की कसम में काम किए थे।
इसके अलावा 1955 में चार पैसे और 1961 में माया, ये दो फिल्में भी उन्होंने किए थे, यानी कि कुल मिला के पाँच फिल्में हुई।
तो उसके बाद शूटिंग तो शुरू हो गई, लेकिन एक दो दिन शूटिंग के बाद ही ज़्यादातर क्रू मेंबर को लगा कि ये लड़का gabbar के किरदार को ठीक तरह से निभा नहीं पा रहा है। यहाँ तक कि डायरेक्टर रमेश सिप्पी भी सेटिस्फाइड नहीं थे। तो सलीम जावेद ने कहा कि भले ही हमने इनको रिकमेंड किया है, पर अगर इस लड़के से नहीं होता है तो उसे निकाल सकते हैं। तो फिर सभी सोचने लगे कि क्या किया जाए, क्या संजीव कुमार को gabbar का रोल ऑफर किया जाए, शत्रुघ्न सिन्हा से दोबारा जय या वीरू के किरदार के लिए बात किया जाए और धर्म जी को ठाकुर साहब के लिए मनाया जाए। यहाँ पे ये बात भी आई कि अमजद खान का क्या होगा। तो किसी ने कहा कि इस लड़के की अंग्रेजी अच्छी है तो इनको लेके ही आए हैं, तो विदेशी क्रू के साथ इंटरेक्ट करने के लिए उनको दोभाषी का काम दे दिया जाए। फिर बहुत सारे सोच विचार के बाद डायरेक्टर रमेश सिप्पी ने कहा कि मैं इसको लेके शूटिंग पे आया हूँ तो अब ये किरदार यही करेगा, देखते हैं कि क्या होता है। पर पूरी फिल्म की शूटिंग में अमजद खान को एक नेगेटिव एनवायरनमेंट का सामना करना पड़ा। फिर फिल्म जब बनी तो कमाल का बनी। फिल्म बनने के बाद पहले क्लोज डोर शो में इंडस्ट्री के बहुत सारे नामचीन लोग फिल्म को देखने आए और देखने के बाद सब लोग gabbar की किरदार की बहुत ज़्यादा तारीफ करने लगे। तभी बातों बातों में इतने दिन से जो गुस्सा अमजद खान ने दिल में दबा के रखे थे वो सामने आ जाता है और सलीम जावेद के साथ उनकी तू तू मैं मैं हो जाता है। बस उसके बाद अमजद खान ने कभी भी सलीम जावेद जोड़ी के साथ काम नहीं किया, पर जो एक काम किया उसको सारे सिनेमा प्रेमी आज भी याद करते हैं।
सुनने में आता है कि जब शोले रिलीज होने वाला था और शोले का पोस्टर रास्ते पे जगह-जगह पे लगा हुआ था, उस वक्त रात को अपनी बीवी के साथ अमजद वॉक करने के लिए निकलते थे और शोले का पोस्टर दिखाकर उन्होंने कहा था कि वो देखो एक नया सितारा उभर रहा है। तो आज के लिए इजाज़त चाहूँगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही अनजाने फिल्मों के खबरें और फिल्म मेकिंग ट्यूटोरियल आपको इस चैनल पे मिलता है और मिलता रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए take a very good care of yourself.